Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। और आज हम करने जा रहे हैं worksheet 16, जो class 7 Hindi की worksheet है। और इस worksheet में हम लोग करेंगे पापा खो गए नामक नाटक से लिए गए संवाद को ध्यान से पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इसमें जो संवाद लिखा हुआ है उसको पढ़ के उत्तर देना है, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक नोटिस बता देता हूँ कि हमारे चैनल पर आपकी सारी worksheet एक दिन पहले अपलोड हो रही है, इसलिए आप लोग एक दिन पहले ही सारी worksheet को देख सकते हैं। और किसी भी सब्जेक्ट के worksheet को आप एक दिन पहले देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ जो लेखक का भाव है, यह लेखक समाज के किसी घटना से संदेश देना चाहते हैं, अपनी बातों को रखना चाहते हैं। इसके लिए उन्होंने एक नाटक तैयार किया है जो निर्जीव वस्तुओं के बीच चल रहा है और उन्होंने निर्जीव वस्तुओं का सजीव चित्रण किया है, उनकी बातों को रखा है, किस तरह समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि निर्जीव वस्तुएं भी हमारे साथ लगाव रखती हैं, वो बातें करती हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसके माध्यम से वो अपने मन की बात को कहना चाह रहे हैं और वह समाज को कुछ संदेश देना चाह रहे हैं, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि निर्जीव वस्तुएं कभी बोलती नहीं हैं। तो यहाँ जिस पाठ का संवाद है यह है पापा खो गए, और इस नाटक से इस संवाद को लिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। पीछे के worksheet में हम लोगों ने देखा है कि लेटर बॉक्स, पेड़ और बिजली के खंभे ये आपस में बात कर रहे थे। तभी वहाँ एक व्यक्ति एक लड़की को, सोई हुई लड़की को लेकर आता है और उसे वहाँ लिटा देता है, फिर खाना खाने के लिए चला जाता है, क्योंकि वो उस लड़की को चुरा कर लाया था और उसको खाना नहीं मिला था। तो इन लोगों ने जब उस लड़की की स्थिति को देखा तो ये आपस में बात की कि इस लड़की को इसके घर तक पहुंचाने में हमें मदद करनी चाहिए। तो चलिए उससे आगे कौवा बोल रहा है कि हम सब मिलकर कुछ करें तो इसको पापा से मिलवा सकते हैं, मतलब उस लड़की के पापा से मिलवा सकते हैं। तो सभी एक साथ बोल उठकर बोलते हैं कैसे, मतलब सभी उत्सुक थे कि उस लड़की को उसके घर पर उसके पापा से मिलवा दिया जाए, इसलिए कौवा के बोलने पर सभी उत्सुक हो गए कि कैसे इसे हम उसके पापा से मिलवा सकते हैं। कौवा बोला, आसान है, सुबह जब हो जाए पेड़ राजा तो आप अपनी घनी घनी छाया इस पर किए रहें, वह आराम से देर तक सोती रहेगी और खंभे महाराज आप जरा टेढ़े होकर खड़े रहिए। कौवा उन सब में काफ़ी चालाक था और सभी लोग वस्तुओं को निर्देश दे रहा था। उसने पेड़ से बोला कि जब सुबह हो जाएगी तो आप उस लड़की पर घनी छाया रखेंगे ताकि वो आपकी छाया में वो लड़की बहुत देर तक सोई रहेगी और सोने से क्या होगा कि लड़की इधर उधर नहीं जाएगी। और वह खंभे से बोल रहा है कि खंभे महाराज आप जरा रास्ते पर टेढ़ा हो जाइएगा, जिससे ऐसा लगे कि खंभा टूटकर गिर गया है। खंभा पूछा भी कि इससे क्या होगा, तो कौवा बोलता है पुलिस को लगेगा एक्सीडेंट हो गया, वो यहाँ आएगी और हमारी इस छोटी सहेली को देखेगी, वो लगाएगी इसके घर का पता। पुलिस सबके घर का पता मालूम करती है, खोए हुए बच्चों को उनके घर पहुंचाती है। कौवा ने खंभे का माकूल जवाब दिया, उनको बताया कि जब खंभा टेढ़ा हो जाएगा तो उसको लगेगा कि यहाँ एक्सीडेंट हो गया है, पुलिस यहाँ आएगी और इस छोटी लड़की को देखेगी और जब लड़की को देखेगी तो इसके घर का पता भी लगाएगी, क्योंकि पुलिस सबके घर का पता लगाती है और पुलिस का काम ही है खोए हुए बच्चों को उनके घर तक पहुंचाना और पुलिस इस बच्ची को उसके घर तक पहुंचा पाएगी। इसके बाद खंभा बोला, रहूंगा मैं आड़ा होकर खड़ा रहूंगा। आड़ा होकर खड़ा मतलब घेर कर खड़ा रहूंगा, रास्ते को घेर कर। पर मान लो पुलिस नहीं आई तो, खंभा बोला मान लो मैंने मैं आड़ा होकर खड़ा रहा और पुलिस नहीं आई तो क्या करेंगे? इसका जवाब भी कौवे के पास था और कौवा बोला, मैं बराबर यहाँ जोर जोर से कांव कांव करता रहूँगा, लोगों का ध्यान इधर खींचूंगा, उनकी चीज़ें अपनी चोंच से उठा उठाकर लाता जाऊंगा। तो बच्चों यहाँ जो लेखक हैं इन निर्जीव वस्तुओं के माध्यम से कहना चाह रहे हैं कि इनके अंदर कितनी मानवीयता है, इनके अंदर कितनी करुणा भाव है, जबकि इसका इन सभी का उस लड़की से कोई संबंध नहीं था। लेकिन वहीं देखिए मानव है जो कि मानव को ही चोरी करके उसको कष्टप्रद जिंदगी देने के विषय में सोच रहा है। तो यह संदेश कवि इस संवाद के भाग से दे रहे हैं। और उसके बाद इस संवाद से रिलेटेड कुछ प्रश्न है, यहाँ आप देख लीजिए कि यहाँ सभी मिलकर क्या करने का प्रयास कर रहे हैं। प्रश्न दो है, कौवा पेड़ से क्या करने के लिए कहता है? और प्रश्न तीन है, कौवा खंभे से क्या करने के लिए कहता है?
प्रश्न चार है, खंभे द्वारा पूछे गए प्रश्न की इससे क्या होगा का कौवा क्या उत्तर देता है। और उसके बाद प्रश्न पाँच है, यदि पुलिस नहीं आई तो कौवा क्या करेगा। और इसके बाद एक गतिविधि भी है, और गतिविधि यह है कि अगर कोई बच्चा अपनों से बिछड़कर अपना घर और माता-पिता को ढूंढ रहा है तो आप उसकी सहायता कैसे करेंगे, अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए। तो बच्चों, यहाँ पर मैं इन प्रश्नों के उत्तर लिखने से पहले चाहूँगा कि हम सभी इस पर चर्चा कर लें कि अगर कोई बच्चा अपने अपनों से बिछड़कर अपना घर और माता-पिता को ढूंढ रहा है तो आप उसकी सहायता कैसे करेंगे, अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए। तो इसमें हम ऐसा कह सकते हैं कि अगर कोई बच्चा अगर बहुत छोटा है तो बार-बार उससे पूछेंगे या इशारों से बात करेंगे, उसको प्यार से समझाएंगे और उससे जानने की कोशिश करेंगे कि उसके पापा का नाम क्या है, उसके बाद उसका घर कहाँ है। बच्चे कम से कम इतना तो रट ही जाते हैं, बता देते हैं कि किस मोहल्ले में उनका घर है, कहाँ रहते हैं, पापा पापा का नाम क्या है। और इस तरह से जब वो बच्चा बताएगा तो हम उसकी सहायता करेंगे और फिर उसको उसके घर तक पहुंचा देंगे। या फिर कुछ लोगों से पूछेंगे, अगल-बगल के लोगों से, अगर वो नहीं बोलता है तो, कि ये इसको आप में से किसने देखा है, किधर से आया है, उधर के रास्तों पर पता करेंगे और धीरे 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 बैकवर्ड में जाते जाते उसके घर तक पहुंच जाएंगे। इस तरह से हम बच्चे को उसके घर तक पहुंचाने में मदद कर सकते हैं। या फिर हम पुलिस को खबर करेंगे और पुलिस को उस बच्चे को सौंप देंगे ताकि पुलिस ढूंढकर उसके घर का पता लगाएगी, क्योंकि ज़्यादातर खोए हुए बच्चों पर बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं भी लेना चाहिए और आप पुलिस से मिलकर भी उसको उसके घर का पता ढूंढ सकते हैं। तो चलिए अब इस प्रश्न का उत्तर लिखते हैं। यहाँ पहला प्रश्न है कि यहाँ सभी मिलकर क्या करने का प्रयास कर रहे हैं, तो उत्तर है यहाँ सभी मिलकर चोरी की हुई लड़की को उसके घर पहुँचाने का प्रयास कर रहे हैं। इसके बाद प्रश्न दो है बच्चों कि कौवा पेड़ से क्या करने के लिए कहता है, तो इसका उत्तर है, हमने पढ़ा भी है कि कौवा पेड़ से लड़की के ऊपर घनी घनी छाया करने के लिए कहता है। क्यों कहता है? क्योंकि उसकी छाया से लड़की बहुत देर तक सोई रहेगी, तब तक यह शोर करके उधर लोगों को बुलाएंगे और लड़की की तरफ सारे लोगों का ध्यान आकृष्ट करेंगे। इसके बाद प्रश्न तीन है, कौवा खंभे से क्या करने के लिए कहता है, तो इसका उत्तर है कौवा खंभे से टेढ़ा होकर खड़ा रहने के लिए कहता है। और प्रश्न चार है, खंभे द्वारा पूछे गए प्रश्न की इससे क्या होगा का कौवा क्या उत्तर देता है, तो इसका उत्तर है कौवा कहता है कि पुलिस को लगेगा एक्सीडेंट हो गया, वो यहाँ आएगी और हमारी इस छोटी सहेली को देखेगी, वह लगाएगी इसके घर का पता। पुलिस सबके घर का पता मालूम करती है, खोए हुए बच्चों को उनके घर पहुंचाती है। इसके बाद है, यदि पुलिस नहीं आई तो कौवा क्या करेगा? तो इसका उत्तर है, यदि पुलिस नहीं आई तो कौवा जोर जोर से कांव कांव करता रहेगा, लोगों का ध्यान इधर खींचेगा, उनकी चीज़ें अपनी चोंच से उठा उठा कर लाता रहेगा। तो बच्चों, ये थी आज की worksheet और आपने आज की worksheet के माध्यम से सीखा कि किस तरह से निर्जीव वस्तुएं भी और जिनका मानवों से कोई सरोकार नहीं है वो भी मानवों की सहायता करने के लिए कैसे तुल जाते हैं और मानव की सहायता के प्रति तत्पर रहते हैं, जबकि मानव ही मानव को कष्ट पहुंचाता रहता है। तो ये थी आज की worksheet और फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में। Thank you.